लोकसभा चुनाव में अपनी जीत को लेकर क्या बीजेपी किसी संशय में है? फिलहाल जो माहौल है वो बीजेपी के पक्ष में है और वो फिर राम मंदिर की बदौलत हो या मोदी की गारंटी का असर हो या फिर सोशल मीडिया का रचा हुआ संसार हो, हर जगह से बस एक ही आवाज आती सुनाई देती है कि आएगा तो मोदी ही। उसके बावजूद बीजेपी में ये इत्मीनान नजर क्यों नहीं आता? तारीखों के ऐलान से पहले बीजेपी ने एक सौ पंचानवे प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में खास तौर से madhyapradesh के 24 प्रत्याशी घोषित किए गए, लेकिन प्रत्याशी घोषित करने में भी जीत के लिए बीजेपी की बेचैनी साफ नजर आती है। नमस्कार, मैं हूं हरीश दिवेकर और आप देख रहे हैं न्यूज स्ट्राइक। वैसे तो अब तक आप अलग-अलग न्यूज चैनल और सोशल मीडिया हैंडल के जरिए बीजेपी की इस लिस्ट से जुड़े हर पहलू को समझ चुके होंगे, लेकिन मैं जो बताने जा रहा हूं वो पहलू अब तक किसी ने नहीं बताया होगा। इस पहलू में सबसे रोचक बात यह है कि क्या वाकई बीजेपी लोकसभा चुनाव को लेकर डरी हुई है, क्योंकि सारे समीकरण फेवर में होते हुए भी बीजेपी की इस लिस्ट में कई सारे सवाल हैं जिसका जवाब किसी को समझ नहीं आ रहा है। इन सब में अहम फैक्ट यह है कि किस तरह jyotiraditya scindia समेत मुख्यमंत्री मोहन यादव को भी सीमित किया गया है। डॉक्टर मोहन यादव के लिए एक बहुत बड़ा संदेश है जो इस लिस्ट में छिपा है। चलिए एक एक करके मैं आपको हर उस फैक्ट से वाकिफ करवाता हूं जो अब तक अनछुए ही रह गए। सबसे पहले बात करते हैं बीजेपी के डर की। बीजेपी ने इस बार प्रण लिया है कि देश भर में सिर्फ अपने दम पर 370 सीटें जीतनी है। बात करें सिर्फ madhyapradesh की तो यहां से 29 की 29 सीटें जीतने का लक्ष्य है, जिसमें से 28 पहले ही बीजेपी के पास है। एक सीट chhindwara की है जो बीजेपी की मुट्ठी में नहीं है। और शायद बीजेपी के एक्शन को देखकर लगता है कि इतनी मेहनत के बाद भी वो उसे दूर की कोड़ी मानकर चल रही है। यही वजह है कि बीजेपी ने पहली सूची में chhindwara सीट पर किसी को प्रत्याशी नहीं घोषित किया है। क्या बीजेपी को अब भी यह भरोसा है कि chhindwara सीट पर जीत की गारंटी में से एक नाथ परिवार का कोई सदस्य गाहे बगाहे बीजेपी में शामिल हो सकता है, या फिर ये कि बीजेपी इतनी सशक्त होते हुए भी क्या नाथ के कसे हुए सियासी नेटवर्क की कोई काट नहीं ढूंढ पा रही है?
टिकट सिर्फ chhindwara का ही नहीं रुका है, इंदौर में भी कोई चेहरा नहीं उतारा गया। जाहिर सी बात है, इंदौर कई मायने में असीम संभावनाओं का शहर है। यहाँ सोच समझकर फैसला लिया जाएगा कि किसी युवा उद्योगपति या महिला चेहरे को यहाँ से टिकट दें। सीएम डॉक्टर मोहन यादव के गृह जिले वाली उज्जैन लोकसभा सीट पर भी फिलहाल चेहरा नहीं उतारा गया है। डर की वजह इतना ही नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हैं जो बीजेपी का डर जाहिर करते हैं। बीजेपी के पास चेहरों की कोई कमी नहीं है। हर सीट पर हाल यह है कि एक ढूंढो तो दस चेहरे टिकट की कतार में लगे मिलेंगे और वो भी दमदार। इसके बावजूद बीजेपी ने हारे हुए चेहरों और बागी चेहरों पर भरोसा किया है। बागियों के आगे बीजेपी घुटने टेक दे, ये समझ से बिल्कुल परे है। इसका उदाहरण है सीधी से डॉक्टर राजेश मिश्रा, ये वही नेता हैं जो सीधी से रीति पाठक का टिकट ना मिलने, टिकट मिलने पर, रीति पाठक, सॉरी माफ कीजिएगा, रीति पाठक को टिकट मिलने पर विधानसभा चुनाव के दौरान नाराज भी हो गए थे और अपने पद से इस्तीफा भी दे दिया था। अब उन्हें सांसद का टिकट दे दिया गया है। इसी तरह जबलपुर से आशीष दुबे को टिकट दिया गया है, जिसके लिए पार्टी के वरिष्ठ विधायक अजय विश्नोई ये ट्वीट कर चुके हैं कि उन्होंने पार्टी विरोधी काम किया था। एक्चुअली मैं मैं यहाँ भी बता दूं कि आशीष दुबे अजय विश्नोई की जगह टिकट मांग रहे थे, यानी कि उन्हें टिकट नहीं मिला, अजय विश्नोई को टिकट मिला तो उन्होंने उन्हें हराने के लिए उनके विरोध में काम किया। यही दर्द अजय बिश्नोई का था जो उन्होंने बहुत समझदारी से, बुद्धिमत्ता के साथ ट्वीट कर अपनी नाराजगी भी जारी कर दी और बीजेपी के पक्ष में भी ट्वीट कर दिया। ऐसे चेहरे को टिकट देने पीछे बीजेपी का क्या मकसद हो सकता है, जरा सोचिए। हारे हुए चेहरे भी बीजेपी की मजबूरी नजर आ रहे हैं, जिसमें पहला नाम तो फग्गन सिंह कुलस्ते का ही है। कुलस्ते को भी दूसरी सांसदों की तरह विधानसभा चुनाव में उतारा गया था, लेकिन लोकसभा चुनाव के मैदान का ये आला खिलाड़ी विधानसभा के चुनाव मैदान में कहीं नहीं टिक पाया। हार के बावजूद भी बीजेपी ने फग्गन सिंह कुलस्ते को उन्हीं की सीट मंडला से टिकट दिया है। क्या बीजेपी इस क्षेत्र के लिए कोई और बड़ा आदिवासी चेहरा नहीं ढूंढ सकी? इसी तरह राहुल लोधी पर भी दांव खेला गया, जो congress से बीजेपी में शामिल हुए। राहुल लोधी हाल ही में खरगापुर से विधानसभा चुनाव हार गए थे, उन्हें दमोह से टिकट मिला है। jyotiraditya scindia के अलावा एक वही दल बदलू है जिन्हें पहली सूची में टिकट से नवाजा गया है। इसके अलावा आलोक शर्मा, गणेश सिंह और भारत सिंह कुशवाहा का नाम भी लिस्ट में शामिल है। जिक्र jyotiraditya scindia का हो ही गया है तो उन्हीं पर पहले बात कर लेते हैं। jyotiraditya scindia को उन्हीं की पुरानी पारंपरिक सीट गुना शिवपुरी से टिकट दे दिया गया है। हालांकि सिंधिया खुद ग्वालियर सीट से चुनाव लड़ने के ख्वाहिशमंद थे। वैसे तो सिंधिया के इस बार चुनाव हारने पर संदेह है, लेकिन जीत बहुत आसान भी नहीं है। उनकी पहली वजह है केपी यादव, जिनका टिकट काट दिया गया है। इसका असर यादव मतदाताओं पर भारी पड़ सकता है। यादव मतदाता एकजुट हो सकते हैं, यादव मतदाता नाराज हो सकते हैं। हालांकि madhyapradesh के मुख्यमंत्री भी यादव ही हैं।
अगर congress ने कुछ ठीक ठाक से यादव चेहरे को यहाँ से टिकट दे दिया होता तो सिंधिया को जीत के लिए ज़्यादा मेहनत करनी होगी, क्योंकि ये मुकाबला कड़ा होगा। इस टिकट के साथ सिंधिया को उनकी सीट तक सीमित कर दिया गया है। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, इस पे एक चुनौती और है। दूसरी चुनौती जो congress कर देने आ रही है, वीरेंद्र सिंह रघुवंशी जो BJP छोड़कर congress में शामिल हुए, विधानसभा टिकट नहीं मिल पाया आपसी खींचतान में। ऐसा माना जा रहा है कि शिवपुरी गुना की लोकसभा सीट से वीरेंद्र सिंह रघुवंशी प्रत्याशी हो सकते हैं। यदि ऐसा होता है तो यादव, नाराज यादव समाज और प्रसन्न रघुवंशी समाज, ये दोनों अगर मिल जाते हैं तो इस विधान लोकसभा संसदीय क्षेत्र में दोनों का वोट बैंक भारी पड़ सकता है। खैर, सिंधिया इन सब पर भारी हैं, देखना पड़ेगा कि पीस ऑफ केक हो पाता है नहीं हो पाता। पहली सूची में तो कम से कम यही नजर आता है कि ग्वालियर चंबल की मुरैना, भिंड और ग्वालियर सीट से जिन्हें टिकट मिला है वो नरेंद्र सिंह तोमर के करीबी हैं। इससे यह साफ है कि नरेंद्र सिंह तोमर भले ही विधानसभा में अध्यक्ष पद पर हों, लेकिन उनका दबदबा केंद्र में कायम है। दबदबे के मामले में shivraj singhchouhan का नाम ना आए तो पूरी स्क्रिप्ट ही अधूरी रह जाएगी, पूरी कहानी अधूरी रह जाएगी। तो वो भी पीछे नहीं है जिनके सियासी भविष्य पर अब तक प्रश्न चिन्ह लगा हुआ था। ये मान लिया गया था कि अब शिवराज सिंह की टीम के सफाई की तैयारी है, उनकी प्रशासनिक जमावट और सियासी जमावट को बदलने का काम जारी है। वहीं शिवराज madhyapradesh की लोकसभा सीट के नामों में छाए हुए हैं, दबदबा साफ साफ दिख रहा है। 29 में से 24 नाम घोषित हुए हैं, उनमें से करीब 10 प्रत्याशी ऐसे हैं जो shivraj singhchouhan के करीबी माने जाते हैं। और ये सीधे तौर पर कहा भी जा सकता है कि शिवराज सिंह चौहान की सिफारिश तो इसी तौर पर इनके ऊपर नजर आती है। एक के बाद एक नाम आप भी मेरे साथ गिनते चलिए। सागर से लता वानखड़े जो उन्हें राजनीति में लेके आए शिवराज सिंह, और उनके समय महिला मोर्चा के अध्यक्ष भी रही। रीवा से जनार्दन मिश्रा जो शिवराज के कट्टर समर्थक माने जाते हैं। शहडोल से माधुरी सिंह, होशंगाबाद से दर्शन सिंह चौधरी उन्हीं के समाज के हैं, किरार समाज से। भोपाल से आलोक शर्मा जो शिवराज के कट्टर समर्थक और कट्टर समर्थक के साथ उन्हीं के नाम का पहचान रखते हैं। राजगढ़ से रोडमल नागर जो किरार समाज से हैं और शिवराज के कट्टर समर्थक हैं। खरगोन से गजेंद्र पटेल, खंडवा से ज्ञानेश्वर पाटिल, खुद shivraj singhchouhan विदिशा से चुनाव लड़ने वाले हैं। इस सीट से वो पहले भी सांसद रह चुके हैं। इस लिस्ट में एक नाम और भी है, वो नाम है रतलाम से अनीता नागर सिंह चौहान। ये भी shivraj singhchouhan का नाम है। उनके नाम के पीछे नागर सिंह चौहान विधायक जो हैं वो कहीं ना कहीं डॉक्टर निशांत खरे के प्रत्याशी माने। डॉक्टर निशांत खरे का बताएं हम आपको, ये आदिवासी क्षेत्रों में युवा चेहरा है जो पूरी आदिवासी क्षेत्रों में कमान संभाले हुए BJP के लिए और संघ की संगठन की तरफ से काम कर रहे हैं। हालांकि निशांत खरे भी दौड़ में, उन्हें टिकट भले ही ना मिला हो, लेकिन आदिवासी बेल्ट में एक डॉक्टर निशांत खरे ऐसा बड़ा नाम तेजी से उभरा है जिन्होंने अपनी पकड़ बनाई है। और नागर सिंह चौहान उन्हीं के नाम का माना जा रहा है और शिवराज सिंह चौहान के गढ़ के माने जाते हैं। इस नाम का जिक्र इस, अलग से इसलिए क्योंकि ये परिवारवाद का भी प्रतीक माना जाता है, इसमें BJP सख्त खिलाफ है, खास तौर से तब जब देश भर में परिवारवाद का मुद्दा भी है। पहले BJP ने लालू परिवारवाद पर निशाना साधा तो लालू प्रसाद यादव भी उसी तर्ज पर परिवारवाद पर बयान दे बैठे, जिसके बाद अब BJP के अधिकांश नेताओं के ट्विटर बायो में जुड़ गया है मोदी का परिवार।
मोदी की सरपरस्ती में जो पार्ट परिवारवाद के इस कदर खिलाफ है, उसी पार्टी ने रतलाम सीट से वन मंत्री नागर सिंह चौहान की पत्नी को टिकट दे दिया। क्या जीत की खातिर बीजेपी सीट के हिसाब से अपने असूलों से समझौता कर रही है? ये सवाल, जी हाँ, ये सवाल बहुत बड़ा है। मैं फिर रिपीट करता हूं सवाल को कि जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी हो चुकी है, जो madhya pradesh ही नहीं देश में भी अपना दबदबा काम कर रही है, क्या वो madhya pradesh जो मजबूत गढ़ है उसमें भी जीत की खातिर बीजेपी सीट के हिसाब से अपने उसूलों से समझौता कर रही है? सवाल भी गौर करने लायक है। अब बताता हूं कि डॉक्टर मोहन यादव को इस लिस्ट से क्या संदेश मिल रहा है या वो कौन सा इशारा है जो उन्हें समझ लेना चाहिए। मुखिया की कुर्सी संभालने के बाद मोहन यादव shivraj singh chouhan के फैसले और जमावट बदलने में लगे हुए हों, वो मंत्री और विभाग के अधिकारियों का मसला हो, निगम मंडल में नियुक्तियों का मामला हो या राज्यगान पर खड़े ना होना हो, उनके हर फैसले से यही मैसेज मिलता रहा कि shivraj singh chouhan के युग की यादें मिटाने की पूरी कोशिश जारी है। लेकिन इस लिस्ट में या इस लिस्ट ने मैसेज साफ कर दिया कि इतनी जल्दी shivraj singh chouhan को दरकिनार करना आसान नहीं है, फिलहाल तो नहीं है। हाँ, इस बात से इनकार नहीं है कि समय बीतने के साथ साथ मोहन यादव भी अपना दबदबा इस तरह कायम कर लेंगे। हालांकि कुछ लोग इसको दूसरे पहलू से भी बता सकते हैं। उनका ये कहना हो सकता है कि शायद मोहन यादव को पूरा मैदान साफ तौर करना है या क्लियर मैदान देना है जिससे अपनी बैटिंग कर सकें, इसलिए शिवराज सिंह को प्रदेश की राजनीति से दूर करके दिल्ली की राजनीति में ले गए। एक ये भी बयान हो सकता है, ये भी तर्क हो सकता है। खैर, मोहन यादव की पारी तो अभी शुरुआत भर है, पांच साल तक का लंबा कार्यकाल उनके सामने है और उनको कदम साबित करके दिखाना है कि वो शिवराज से बड़ी लाइन खींच सकते हैं या बीजेपी के हाई कमान का जो उन पर भरोसा उन पर किया, पिक एंड उनको चूज किया उनको निचली पंक्ति से, तो वो उनको साबित कर दिखाना है कि उनका निर्णय गलत नहीं है। हम इसी तरह के मुद्दों पे लगातार बात करते रहेंगे। अगर आपके पास कोई बेहतर मुद्दा है या आप समझना चाहते हैं कि राजनीति के उन बारीक पहलुओं को जो कहीं उलझे हुए रहते हैं, तो आप हमें भेजिए मुद्दा, हम आपको बताएंगे। और तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।
इसी मुद्दे से जुड़ा हुआ हमारा आज का सवाल है, chhindwara में प्रत्याशी के नाम का ऐलान क्यों नहीं? क्या बीजेपी को सता रहा है लोकसभा चुनाव में हार का डर? इसका जवाब आप तीन ऑप्शंस के जरिए दे सकते हैं, हाँ, नहीं या फिर कह नहीं सकते। आप अपने जवाब हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूट्यूब, ट्विटर या फेसबुक पर दे सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट W W W dot thesootr dot com पर भी विजिट कर सकते हैं। पिछले एपिसोड में हमने आपसे पूछा था कि क्या बीजेपी पर भारी पड़ेगा kamalnath का इमोशनल कार्ड? इसके जवाब में सत्तर प्रतिशत लोगों ने कहा हाँ, सत्ताईस प्रतिशत लोगों ने कहा नहीं, वहीं तीन प्रतिशत लोग इस बारे में कुछ कह नहीं सकते।